booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। Heena हर रविवार अपनी खिड़की से कुछ लड़कियों को football खेलते हुए देखती है। वो उनके साथ खेलना चाहती है, लेकिन Ammi और Abbu को मनाना आसान नहीं है। क्या वो team में शामिल हो पाएगी? क्या उनके साथ दौड़ते, football को kick मारते और गोल बनाते हुए एक अनोखी आज़ादी महसूस कर पाएगी? देखते हैं इस कहानी में। कहानी का शीर्षक है गोल। कहानी लिखी है Neha Singh और Sabah Khan. चित्रांकन Alafiya Hasan और पायरो draws. कहानी का प्रकाशन Pratham Books, वाचन Asawari Doshi.
अगर आप Parcham group के बारे में ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हैं तो parchamcollective.org Website पर ज़रूर जाइएगा।
ये मैं क्या देख रही थी? घर के सामने वाले मैदान में कुछ लड़कियाँ football खेल रही थी। मेरी ही उम्र की, मेरे ही mumbra की। भाई अपने दोस्तों के साथ हर रविवार इसी मैदान में क्रिकेट खेलता था। उसके लिए ये रोज की बात थी। और मैं हर रविवार होमवर्क खत्म करके रसोई में Ammi का हाथ बटाती थी। मेरे लिए ये रोज की बात थी। अगले रविवार मैं चोरी छुपे घर से निकली और दौड़कर मैदान पहुँची। सुनो, क्या आ, क्या आप हर रविवार football खेलती हो? दीदी से धीमी आवाज में पूछा। हाँ, हर रविवार। तुम भी खेलोगी? दीदी ने मुस्कुरा के पूछा। मैंने झट ना में सिर हिलाया और भाग आई। Heena! मेरा भाई दहाड़ा, वहाँ क्या कर रही है, घर जा। अगले रविवार भी वही नजारा था, वही लड़कियाँ, वही football, वही जोश, वही मस्ती। और ये क्या, इनायत भी उनके साथ थी। मुझसे तो रहा नहीं गया, फौरन आवाज दी, इनायत, तू मेरी Ammi से बात करना कि तुझे football खेलने दे। इनायत ने football को kick मारते हुए पूछा। कुछ दिनों बाद इनायत अपनी Ammi और सबा दीदी के साथ मेरे घर आई। दीदी ने बात करनी शुरू की। हम लड़कियों को football खेलना सिखाते हैं। उससे क्या हासिल होगा? Ammi ने हैरत से पूछा। घंटा भर समझना समझाना चलता रहा। आखिरकार Ammi Abbu मान गए। अगला रविवार सुबह से मेरा दिल जोर से धड़क रहा था। खुश भी थी, डरी हुई भी। इतने सारे लोगों के सामने खुले आसमान के नीचे मैं दौड़ूँगी, kick मारूँगी, खेलूँगी, पर कैसे?
मैं गिर गई और हड्डी टूट गई तो? या मैं खेल ही नहीं पाई तो? Ammi के साथ मैं मैदान पहुंच गई। मैदान के दूसरे हिस्से में भाई और उसके दोस्त क्रिकेट खेल रहे थे। Heena, सिर्फ बॉल पर ध्यान दो। जैसे ही बॉल सामने आए तुरंत किसी और को पास करो या जोर से गोल की तरफ मारो, कोच ने समझाया। मैं बिल्कुल चुप थी। बाकी लड़कियां जोश में चिल्ला रही थी, इधर इधर, बॉल बॉल बॉल, आयशा इधर, बॉल मुझे दे यार, नाजो इधर इधर पास कर। अचानक बॉल मेरे सामने आ गई। मेरे दिमाग से बाकी सब छूमंतर हो गया। अब सिर्फ मैं थी और football. मैंने जोर से बॉल को kick मारा। सब मेरे लिए ताली बजाने लगे। Ammi भी, वाह Heena, बहुत खूब Heena. भाई का मुंह खुला रह गया। बॉल मैदान के बाहर चली गई थी और मैं team के अंदर। जी हाँ, मैं इस अनोखी team का अटूट हिस्सा बन गई थी। फिजा बदलने लगी है। जो पहले कहते थे लड़कियां football क्या खेलेंगी, अब वो ही बच्चे, बूढ़े, आदमी, औरतें हमारी मैच देखने आते हैं, सीटी और तालियां बजाते हैं। अब लगता है कि घर, परिवार, रसोई के बाहर भी सपने हो सकते हैं। अब हमारी बुलंद आवाज़ों की तरह ऊंचे आसमान में लहराता है हमारे सपनों का Parcham. सिमरन, अगर Parcham नहीं होता तो आज mumbra की बहुत सी लड़कियां घर पर बैठ शादी की तैयारी कर रही होती। मदीना, मुझे हौसला मिलता है जब मैं अपने Abbu से बात करती हूँ, क्योंकि वो मुझे समझते हैं। वो बेस्ट Abbu है। मंताशा, मेरा सबसे पसंदीदा शब्द है उड़ान। कुलसुम, मैं पहले अपनी Ammi की तरह बनना चाहती थी, अब मैं खुद की तरह बनना चाहती हूँ। जुवेरिया, मैं लड़कियों से कहना चाहती हूँ कि परेशानियां तो आती रहेंगी, पर तुम्हें तय करना है कि तुम्हें क्या करना है, क्या बनना है। शबनम, जब मैं ग्राउंड पर जाती हूँ तो ये सोचती हूँ कि आज मैं यहाँ से कुछ सीख कर और कुछ सिखा कर जाऊंगी। सोनाली, मेरे लिए Parcham का मतलब है खुशियाँ और आज़ादी। फातिमा, अगर मुझे एक दिन के लिए प्रधानमंत्री बना दिया जाए तो मैं देश से नफरत खत्म करना चाहूंगी।
Parcham कलेक्टिव mumbra ठाणे, यहाँ पे एक गैर लाभकारी नारीवादी संस्था है। Parcham शब्द उर्दू कवि मजाज की शायरी, तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तू इस आंचल का एक Parcham बना लेती तो अच्छा था, इससे प्रेरित है। धर्म, जाति, लिंग, वर्ग से जुड़ी रूढ़ियों को तोड़ने के लक्ष्य से किशोरियों और महिलाओं का एक समूह द्वारा सन 2012 में इसकी स्थापना की गई थी। Parcham कलेक्टिव युवा लड़कियों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने और उनके सपनों को पूरा करने के लिए कार्य करती है। तो कैसी लगी ये थाने में स्थित mumbra से इन लड़कियों की कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।